केरल के कोच्ची में दूसरे दिन भी समंदर किनारे नियमों को ताक पर रखकर बनाई गई दो अवैद बहुमंजिला इमारत को गिरा दिया गया धमाके के साथ चंद सेकिन में ही दोनों इमारते जमी दोस हो गई इमारत के गिरने के बाद चारो तरफ धूल का गुबबार फैल गया और थोड़ी देर बाद इमारत का मलबा जमीन में पड़ा दिखाई दिया इससे पहले शनिवार को भी मरादू में 150 लग्ज़ी फ्लाट वाली एक अवैद बहुमंजिला इमारत को गिरा दिया गया था तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं समंदर किनारे ये जो इमारत बनी थी बहुमंजिला इमारत प्रशासन ने इस पर कारवाई की दरसल ये देखिए विस्पोर्ट लगाकर विस्पोर्टक के जरिये धमाका कर इस अवैद इमारत को गिरा दिया गया लेकिन इससे पहले तमाम तयारियां की गई थी सुनिश्चित किया गया था कि आसपास जब ये धमाका हो तो आसपास कोई भी मौजूद ना हो और उसके बाद विस्पोर्टक के जरिये इस इमारत को गिरा दिया गया अब दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं तो ये दो तस्वीर है किस तरीके से एक अवैद इमारत जो की समुद्र किनारे बनी हुई थी जिसको नियमों को ताक पर रखकर बनाने का आरोप था उस मामले में प्रशासिन की दरफ से कारवाई की गई और इस बिल्डिंग में विस्पोर्ट किया गया धमाका किया गया उससे पहले आसपास के एरिये को खाली करा लिया गया था और धमाका कर इस बिल्डिंग को गिरा दिया गया कुछी सेकेंड्स में ये बिल्डिंग जम ये धूल थी दरसल जो उठती हुई दिखाई दी जब ये विसपोर्ट हुआ और ये बिल्डिंग देखते ही देखते जमी दोस हो गई सुप्रिम कोट के आदेश के बाद इमारतों को गिराने का ये सिलसला शुरू हुआ कल भी एक इमारत गिराई गई थी और आज की तस्व गई ये इमारत उस वक्त जब इस इमारत में धमाका कर इसे गिरा दिया गया दरसल समुद्र किनारे ये इमारत बनी थी नियमों को ताक पर रखकर जिसके बाद परशासिन की तरफ से ये कारवाई हुई सुप्रिम कोट का ओर्डर था कि अवैद इमारतों को गिरा दिया ज झाल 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 झाल